फ्रेंड्स, अगर आप दो और उससे ज़्यादा पीसीज और लैपटॉप पे काम करते हैं और उनमें बार बार आपको डेटा ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत पड़ती है तो आपको बिना पेन ड्राइव और सीडी के यूज़ के आप आपस में ओनली फॉर कैट सिक्स के थ्रू आप इसमें डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे ये कैट सिक्स यूटीपी केबल है, दोनों एंड पे मैंने R J forty five connect कर रखा है। उसके बाद एक इंड को आपने फर्स्ट वाले पीसी में जोड़ लेना है, ये लैन पोर्ट बना हुआ है, इस पर आपने कनेक्ट कर लेना है और दूसरा इंड जो है आपने दूसरे पीसी में कनेक्ट कर लेना है। अब ये दोनों पीसी आपस में शेयरिंग में हो गए। अब लैन में जाने के बाद या नेटवर्क में जाने के बाद प्रॉपर्टी पे चले जाना है और यहाँ पे जो चेंज एडेप्टर का ऑप्शन है यहाँ पे आपने क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ईथरनेट का ऑप्शन आ जाता है और इस पे भी हमने राइट क्लिक कर लेना है और प्रॉपर्टी पे चले जाना है। प्रॉपर्टीज़ पे जाने के बाद यहाँ पे जो I P V version four है इस पर हमने डबल क्लिक कर लेना है। उसके बाद ये I P है, इसको I P हम दोबारा इस पर I P डाल लेंगे, सेम यही I P हम दोबारा डाल लेंगे। तो इसको ऑब्टेन करके अभी दोबारा यूज़ कर लेते हैं। दोबारा क्लिक करके यहाँ पे one ninety dot one sixty eight zero dot, अभी मैं यहाँ पे हंड्रेड I P दे देता हूँ। आप जो भी I P इसमें डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। यहाँ पे लास्ट के जो डिजिट होंगे इनको आपने चेंज करना है, एक से लेके दो सौ पचपन तक कोई भी I P दे सकते हैं। अभी इस पीसी में हंड्रेड दे देता हूँ तो दूसरे पीसी में आपने दूसरी I P देनी है, हंड्रेड के अलावा सेम आईपी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आपने टैप मारना है। टैप मारने के बाद यहाँ पे नीचे सबनेट मास्क ऑटोमेटिक आ जाएगा और इसको आपने ओके कर लेना है। फिर ओके करने के बाद इसको हम यहाँ पे भी ओके कर लेते हैं और उसके बाद हमने ये एप्लीकेशन क्लोज कर लेनी है। तो अभी हम इस पर यहाँ पे डेस्कटॉप पे एक न्यू फोल्डर बना लेते हैं जिस पे हम डेटा ट्रांसफ़र करेंगे, दोनों पीसीज में आपस में शेयरिंग करेंगे। तो इस फोल्डर में भी हमने राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी में चले जाएंगे। यहाँ पे फिर यहाँ पे ऊपर शेयरिंग का ऑप्शन आता है, यहाँ देख सकते हैं, तो इसमें क्लिक करना है। फिर नीचे एडवांस शेयरिंग में चले जाएंगे। एडवांस शेयरिंग में क्लिक करने के बाद शेयर दिस फोल्डर ये ऑप्शन आ रहा है, यहाँ इसको चेक कर लेंगे। इसको चेक करने के बाद यहाँ परमिशंस पे जाएंगे, इसको फुल कंट्रोल यहाँ पे देना पड़ेगा। फुल कंट्रोल चेंज यहाँ पे पूरा ये तीनों चेक होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे हम अप्लाई और ओके कर लेंगे। अप्लाई ओके करने के बाद इसमें भी सेकंड में भी यहाँ पे अप्लाई ओके कर लेंगे और इसको फिर हम क्लोज कर लेंगे इस विंडो को। फिर उसके बाद हम अगर आप चाहते हैं कि पूरी ड्राइव में शेयर कर लूँ, पूरी ड्राइव में से फिर जो डेटा मुझे चाहिए वो शेयर कर लूँ, तो उसको यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे ये एक ड्राइव है, इस पर भी सेम राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी में जाके शेयरिंग आप यहाँ पे सेम उसी तरह इसको परमिशन दे सकते हैं। आप जो डेटा आप इसमें से ड्राइव से लेना चाहते हैं इस ड्राइव से आप डेटा ले सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये शेयरिंग का सिंबल आ चुका है। अगर आप इसको शेयर से हटाना चाहते हैं तो राइट क्लिक करके इसमें प्रॉपर्टी में सेम चले जाना है, शेयरिंग में जाके एडवांस शेयरिंग में, और इसको अनचेक कर लेना है। अनचेक करने के बाद इसको ओके कर लेना है और ये आप देख सकते हैं शेयरिंग से हट चुका है अभी। तो इसमें अभी कोई शेयरिंग नहीं है। तो अभी इसको हम क्लोज कर लेते हैं। अभी अब दोनों पीसीज पर डेटा हम कैसे ट्रांसफ़र करते हैं, विंडो आर प्रेस करने के बाद यहाँ पे डबल फॉरवर्ड स्लैश और one ninety two dot one sixty eight zero dot यहाँ पे जो हमारी आईपी है फर्स्ट पीसी की, दूसरे पीसी की, उसको हम यहाँ पे सर्च कर लेंगे। हंड्रेड यहाँ पे उसके बाद सर्च करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये न्यू फोल्डर आ गया है, जो हमने शेयरिंग में फोल्डर डाला हुआ था, जो यहाँ पे आ चुका है। तो अब दोनों पीसीज में आप शेयरिंग कॉपी पेस्ट करके आप शेयरिंग कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें।